गुद मॉर्निंग फ्रेंट्स आज है बारा जुलाई और ग्यारा और बारा जुलाई की करेंट अफेर्स के साथ मैं अर्चना सिंग आप लोग का अपने चैनल सक्सेस मंच में वेलकम करती हूं तो आज देख लेते हैं देश और दुनिया में क्या नया हुआ क्योंकि 11 तारिकों भी अप्लोड नहीं हो पाया था लेक्टर बहुत खास नीज नहीं थी इस वज़े से मैंने दोनों को कमबाइन में 11 और 12 जुलाई की नियूस लेकर रही हूं तो देख लेते हैं क्या नया है बहुत बहुत इंपोर्टेंट है चाहे वह SSC का हो बैंक का हो MPPCS, UPPCS, UPSC, Railway और किसी भी अधर स्टेट के एक्जाम हो उनके लिए बहुत ही इंपोर्टेंट कर इंटरफेर उसके लावा और कुछ भी आपको पाढ़ने की जरूत नहीं है इसका लिंक जब वीकली कर अपलोड हो चुके हैं जिसको नहीं मिल रहा हो प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं तो चले शुरू करते हैं आज का करेंट अफेर पहला कुछ ने आज का वालीवुट की वेटरन कॉमेडियन जिसने शोले फिल्म में अभिने किया था उनका हाल ही में निधन हो गया है तो वह कौन है तो आप लोग जैसा के जानते हों कि जगदीप जिसने सूर्मा भुपाली का रोल किया था उनका निधन हो गया है जगद वॉलिवूट की वेटरन कॉमेडियन जिसने शोले फिल्म में अबने किया था और जगदीब का उनका निधन हो गया है और उनके निधन पर सब ने शोक व्यक्त किया है जगदीब उर्फ सूर्मा भुपाली जिने कहा जाता है अमिताब बच्चन के दाथ शोले और सहंसा कई फिल्मों में काम कर चुकी है निक्स्ट निमलिकित में से कि शोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ने भारती यूजर के लिए टिक टोक जैसे फीचर रील्स लाँच किया है तो ये किया है इंस्टाग्राम ने शोशल मीडिया प्लेटफॉर्म भारती यूजर के लिए टिक टोक जैसे फीचर रील्स को लाँच किया है रील्स है जो की शोट वीडियो प्लेटफॉर्म टिक टोक की तरह काम करता है जिसकी यूजर ओडियो फाइस ये म्यूजीक ट्रेक के साथ 15 सेकिंड का वीडियो बन लिए निक्स्कोशन है भारती सेना में हाल ही में कितने एप को बैन कर दिया है तो भारती इसना प्रतिबंध लगाया है नेक्स कोशिन है भारती एटलिक्स में किस मुख्य कोच को 25 वश की उम्र से अधिक होने पर पद से हटना पड़ा है तो वह हैं हमारे बहादूर सिंग तो भारती एटलिक्स के मुख्य कोच जो बहादूर से अधिक होने पर पद से हतना पड़ा है साथी भारती खेल प्रादिकरन जिसे साही कहा जाता है के साथ उनका अनुबंध भी समाप्त हो गया है नेक्स कोशिन निम्रिकित में से किस राज्य सरकार ने देहिंग पठकाई वन नजीब अभ्यारन को रास्तिय उद्यान की असम सरकार यह वन निजीब अभ्यारन असम में छेत्रफल 1011.942 वर किलोमीटर में है अपग्रेट होने के बाद यह अभ्यारन असम का छटा रास्तिय उद्यान बन जाएगा नेक्स कोशिन टेस्ट क्रिकेट की कितने साल के इतिहास में पहली बार खाली स्टेडियम में बि 143 यह बाद कोरोना के कारण 143 साल के इतिहास में पहली बार खाली स्टेडियम में बिना दर्शकों के मैच खेला गया इंग्लेंड वेस्ट इंडीज के बीच 8 जुलाई से अंतरास्ति टेस्ट मैच खेला जा रहा है लगवक चार महीने बाद अंतरास्ति क्रिकेट शुरू नेनक्स कोश्चन देखते हैं लिवह बिकितों मेसे किस देश के पधान मंतरी एमादू गोन कुली बली का हालहिमें 61 साल के उमर में निधन हो गया है तो यह हमारे हैं अईवरी कोस्ट के फ्रांस में दो महीने तक लिए चलने के बाद हालहिमें और प्रधान मंतरे सब्सक्राइब नेक्स कोशन है विदेशी समाचार वित्रक संग्ठन मंटी मीडिया ओपरेटर्स निन्न में से किस देश में भारत के सभी न्यूज चैनलों पर रोक लगा दी है तो यह है नेपाल नेपाल के साथ जारी तनातनी के बीच नेपाल में केबल ओपरेटर ने अपने देश में सभी भारती न्यूज चैनलों पर प्रतिबंद लगा दिया है हाला कि उनकी इस प्रतिबंद दूर दर्शन को बाहर रखा गया है भारत और नेपाल को लेकर तनाव जारी है इस हिमाले किस तितली को 88 वर्षवाद भारत की सबसे बड़ी तितली होने की उपाधी दी गई है तो यह है गोल्डन बर्डविंग तितली हिमाले की हाली में गोल्डन बर्डविंग तितली को 88 वर्षवाद भारत की सबसे बड़ी तितली के रूप में खो जा गया है गोल्ड इस में खो जा था इस प्रजाति की पंखों की लंबा 194 mm तक होती है और इस प्रजाति की मादा गॉल्डन बर्डविन दक्षिन बर्डविन 190 mm की तुल्ण में मामूली रूप से बड़ी होती है नेक्स कोशिन हाल ही में दक्षिनपूर वेशया में खसरा और चेचक को समाप्त करने वाला पहला देश कौन बन गया है तो मालदीप और शिल्लंका ये दोनों ही ऐसे देश हैं जिन्होंने खसरा और चेचक को समाप्त कर दिया है खसरा एक गंभीर विमारी है जिससे दाने होते हैं और बुखार आता है और चेचक विमारी से गर्वती इस्तरी के गर में पल रहे बच्चा अंधा बहरा और मंध बुद्धी पैदा होता है मालदीप और शिल्लंका डबलू एचो दक्षिनपूर वेशया में ऐसे मुद्धार है शिल्लंकन रुपिया राष्ट पती है गोथ बैस पक्षचह और प्रद्धान मत्री इसकी मुद्रा है और यहां की राष्ट नियुक्त फरी है coordola mm veggie Soni नेक्स्ट बात करते हैं भारत की सबसे बड़ी सॉफ्ट्वेर कंपनी जिसका नेट प्रॉफिल जून 2020 तिमाही में 14% गिरकर 7,008 करोड रुपेत है तो ये है टाटा कंसल्टेंसी सर्विस भारत की सबसे बड़ी सॉफ्ट्वेर कंपनी टाटा कंसल्टेंसी सर्विस का नेट प्रॉफिट जून 2020 तिमाही में 14% गिरकर 7,008 करोड रुपे रहा साथी TCS ने 5 रुपे प्रती शेड डिविडेंट भी देने की घोशना की है नेक्स कोशन हाल ही में किसने क्रिशी अव सनरचना कोश के तहत वित्य पोशन सुविधा के लिए केंद्री छेत्र योजना को मंजूरी दी है तो ये दिया है हमारे केंद्र सरकार ने जिससे फसल के बाद बुन्यादी धाचा प्रबंधन और मध्यम लंबी अवधी के रिण वित्त पोशन की सुविधा मिल सकेगी नेक्स कोशन 11 जुलाई को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है जो कल मनाया गया वो था विश्व जनसंख्या दिवस तो ये आप लोग याद रखेंगे कई बार एक्जाम में पूछा जा चुका है तो 11 जुलाई को विश्व भर में वर्ल्ड पॉपुलेशन डे मनाया जाता है इस दिवस का उद्देश जनसंख्या संबंदी समस्या और वैश्विक चेतना जागरित करना है सबसे पहले विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई 1989 को मनाया गया था तो ये भी आप याद पाचेगे तमिलनाडू राजी के जी अकाज जिनकी FIDE रेटिंग 2495 है विदेश के 66 शत्रंच ग्रेंड मास्टर बन गए ग्रेंड मास्टर वे सरगोर्च खिताब होता है जिसे एक सत्रंच खिलाडी द्वारा अपने केरियर में प्राप्त किया जाता है निक्स कोशन है इस जो एशिया कप है वो 2021 में शिरलंका में आयोजित होगा जिसकी पुष्टी एशिन क्रिकेट काउंसल यानी ACC ने की है जबकि 2022 में टूर्णामेंट PCB कराएगा ऐसे में लगाता है दो साल यह एशिया कप होगा नेक्स कोशन है BCCI ने चीफ एग्जेक्यूटिव ऑफिसर का किसका स्टीफा मनजूर किया है तो यह किया है राहुल जोहरी का स्टीफा मनजूर BCCI ने Chief Executive Officer CEO राहुल जोहरी का इस्तीफा मन्जूर कर लिया है जबकि जोहरी ने 27 दिसंबर को भी पत से इस्तीफा दिया था पर उसे नामन्जूर माउस समय कर लिया गया था मीडिया रिपोर्टर्स के मताबिक राहुल जोहरी पर गोपनी जानकारी मीडिया को लीग करने का आरोप लगाने का शक है नेक्स कोशन है खेल मंत्राले के आदेश के बाद होकी इंडिया के अध्यक्ष इन में से किस ने अपने पत से इस्तीफा दे दिया है तो ये हैं हमारे मोहमद मुस्ताक ऐहमद खेल मंत्राले के आदेश के बाद होकी इंडिया के अध्यक्ष मोहमद मुस्ताक ऐहमद ने हाली में अपने पत से नियुक्त किया गया है नेक्स कोशन यूरोपे देशों के बाद किस देश ने हाल ही में पाकिस्तान इंटरनेशनल एराइंस की उडान पर रोक लगा दी है तो ये लगाई है अमेरिका ने यूरोपिय देशों के बाद अमेरिका ने भी पाइलेटों के फ़र्जी लाइसेंस और सुरक्षा उपायों में कमी को लेकर पाकिस्तान इंटरनेशनल एराइंस की उडानों पर रोक लगा दिया जबकि EASA ने पाकिस्तान सरकार की विमानन कमपनी पर छे महीने के लिए लोग रोक लगा रखी है तो आज की करेंट फिर यहीं खतम होते होप आपको वीडियो पसंद आई होगी कराई है तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कूल न भूले और बेल आइकन ज सक्सेस मौन्च